हाय एवरीवन, सो अभी हम ind as 115 से एक अच्छा क्वेश्चन करेंगे जो कि MTP Nov 2021 में क्वेश्चन नंबर 5 ए है। और ये क्वेश्चन आपको एक बार अच्छे से कर लेना चाहिए क्योंकि बाई चांस क्वेश्चन एग्जाम में आता है और आपने अगर ये क्वेश्चन नहीं किया हुआ होगा तो थोड़ी दिक्कत आ सकती है। तो चलिए हम फटाफट से इस क्वेश्चन को, अ, फटाफट डिस्कस करते हैं। Nivaan Limited commenced work on two long-term contracts during the financial year ended on 31st March 2002. यानी दो कॉन्ट्रैक्ट दिया हुआ है अलग-अलग, ये दोनों सेपरेट कॉन्ट्रैक्ट को हम अलग-अलग से इंडिविजुअल भी सॉल्व कर सकते हैं। बाद में हम चलिए सॉल्यूशन का प्रेजेंटेशन बता दूंगा, पर पहले मुझे आपको समझाना है क्वेश्चन को। देखिए क्या लिखा हुआ है, द फर्स्ट कॉन्ट्रैक्ट यानी Nivaan लिमिटेड ने ए एंड कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया एंड ये कॉन्ट्रैक्ट कमेंस कब होगा, फर्स्ट जून 2001 को, and had a total sales value rupees 40 lakh. यानी कॉन्ट्रैक्ट में साफ का मैं Nivaan हूँ, आप ए एंड कंपनी हो, मैंने आपसे कहा कि मैं आपसे ये आपका काम करके दूंगा, आप मुझे 40 लाख रुपीस टोटल दोगे, यानी सेल वैल्यू टोटल मुझे कितना मिलेगा, 40 लाख। ये revenue दिखाया जाएगा ओवर द पीरियड। आगे देखते हैं, it was envisaged that the contract would run for 2 years and that the total expected cost would be rupees 32 lakh. यानी टोटल एक्सपेक्टेड कॉस्ट कितना लगेगा, 32 लाख लगेगा और ये 2 साल तक चलेगा। फर्स्ट जून को हम कॉमेंस कर रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट को। अब थर्टी फर्स्ट मार्च 2002 आ गया, यानी पहला साल का ईयर एंड आ गया, क्योंकि फर्स्ट जून 2001 के बाद पहला साल का एंड कब आएगा, थर्टी फर्स्ट मार्च 2002, यानी फर्स्ट ईयर एंड आ गया। फर्स्ट ईयर एंड में Nivaan लिमिटेड ने रिवाइज किया estimate of the total expected cost to be rupees 34 lakh on the basis of the additional rectification cost of rupees 2 lakh incurred on the contract during the current financial year. मतलब अब देखा जाए तो इस 32 लाख का कोई काम नहीं है, 34 लाख ही हमारा एक्सपेक्टेड कॉस्ट होगा। 34 लाख हमारा क्या होगा, एक्सपेक्टेड कॉस्ट होने वाला total. An independent surveyor has estimated at 31st March 2002 that the contract is 30% complete. यानी सर्वेयर ये एस्टिमेट कर रहा है कि कॉन्ट्रैक्ट जो है वो 30% कंप्लीट हो चुका है, है ना। तो अब यहां तक से मैं क्या समझता हूं, मैं यहां से ये समझता हूं कि कॉन्ट्रैक्ट अगर 30% कंप्लीट हुआ है, 30% एट फर्स्ट ईयर एंड, तो इतना हम क्या करेंगे, फर्स्ट अगर 30% कंप्लीट हो जाएगा तो to the extent of 30% हम revenue भी दिखा सकते हैं और हम कॉस्ट भी दिखा सकते हैं। बाकी यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है देखिए, performance obligation are satisfied over time. तो अगर परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाइड हो जाता है ओवर टाइम, तो ऐसे सिचुएशन में हम क्या कर सकते हैं, हम जितना प्रोपोर्शनेट हमारा कंप्लीशन होगा, जैसे इनपुट मेथड आउटपुट मेथड का हमने डिस्कशन किया था, तो उसके अकॉर्डिंगली हम क्या करेंगे, 30% का revenue रिकॉग्नाइज कर सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर आप देखिए 30% आपका कंप्लीशन हुआ, 30% का हम revenue दिखा सकते हैं। तो revenue हम टोटल कितना दिखाएंगे, टोटल तो 40 लाख आपका revenue दिखाओगे जब 100% कंप्लीट होगा, बट हुआ कितना, 30% कंप्लीट, तो revenue दिखाई देगा 12 लाख। कॉस्ट कितना हम रिकॉग्नाइज करेंगे, सेम वही मैचिंग कंसेप्ट के हिसाब से सेम हम वही करेंगे, जैसे कि आपका टोटल कॉस्ट कितना लगना है, टोटल कॉस्ट आपका लगना है 34 लाख रुपीस, है ना, और 30% कंप्लीट हुआ है, कॉस्ट भी थर्टी परसेंट का हम लोग दिखा देंगे, थर्टी यानी कितना आता है टेन पॉइंट टू लाख का कॉस्ट हम दिखा देंगे। अब हम देखते हैं कि अभी तक हमने कॉस्ट रियल में लगा कितना दिया है, हमें ये चेक करना चाहिए। देखिए Nivaan limited has incurred cost up to thirty first March two thousand two और रुपीज सिक्सटीन लाख और इसे पेमेंट रिसीव्ड हुआ थर्टीन लाख का। देखिए इसने कॉस्ट लगाया सिक्सटीन लाख। अब आप बोलोगे सर कॉस्ट तो लगाया सिक्सटीन लाख और आपने दिखाया टेन पॉइंट टू लाख। अरे थर्टी परसेंट कंप्लीट हुआ तो थर्टी परसेंट का ही तो हम उतना ही तो कॉस्ट दिखाएंगे, बाकी काम चालू है, बाकी काम क्या प्रोग्रेस में, तो बाकी जो काम प्रोग्रेस में रहता है वो हम खर्चा नहीं दिखाते, वो हम दिखाते, अ, W I P, work in progress में दिखाते, कॉन्ट्रैक्ट डब्ल्यू आई पी में दिखाते हैं। यानी कहने का मतलब ये आपका जो टेन पॉइंट टू लाख की कॉस्ट अभी तक इनकर्ड हुआ है, मैं चलो इस तरीके से दिखाता हूं। ये तो हमने एक निकाला, ये तो हमने निकाला कि हमें इससे पता चला कि फर्स्ट ईयर एंड में थर्टी परसेंट कंप्लीशन के हिसाब से revenue फोर्टी लाख का थर्टी परसेंट ट्वेल्व लाख दिखाया जाएगा एंड कॉस्ट भी थर्टी फोर लाख टोटल लगना है। तो बाकी जब आगे जाके जितना कॉस्ट लगेगा, आगे जाके जितना काम कंप्लीट होगा, बाकी का रिमेनिंग जैसे थर्टी फोर लाख टोटल कॉस्ट लगना है, हम थर्टी परसेंट अभी कॉस्ट खर्चा दिखाएंगे, बाकी सेवेंटी परसेंट जब काम कंप्लीट होगा तो थर्टी फोर लाख का सेवेंटी परसेंट हम बाद में दिखाएंगे। अब बोलोगे सर अब बाद में अगर वापस से चेंज हो गया तो वो साल का एस्टिमेशन उस साल इफेक्ट पड़ेगा अगर कॉस्ट में कुछ बदलाव हुआ है। करंट सिनारियो के हिसाब से देखिए ना, काम मतलब देखिए मेरी बात समझिए, थर्टी परसेंट काम कंप्लीट हो गया, अब कुछ काम ऐसा जो कंप्लीट नहीं हुआ पर वहां पर हमने पैसे तो लगाई दिए, तो इसका मतलब थोड़ा ना वो हम खर्चे दिखा देंगे। तो यहाँ पर सिक्सटीन लाख हमने पैसे खर्चे कर दिए, डजेंट मीन कि सिक्सटीन लाख रुपए हम कॉस्ट दिखा देंगे, क्योंकि काम कंप्लीट जो हुआ उसके हिसाब से इतने कॉस्ट दिखाना चाहिए, बाकी हमारा काम चालू है, हमने पैसे वहां पर लगा दिए जिसका कंप्लीशन बाद में होगा, तो इसलिए ये सिक्सटीन लाख कभी भी हम कॉस्ट नहीं मानेंगे। तो यहां पर मैं आपको बैलेंस शीट के वे से समझाने की कोशिश करता हूं। मेरा कहना यह है कि मैं revenue दिखाऊंगा ट्वेल्व लाख और कॉस्ट दिखाऊंगा टेन पॉइंट टू लाख, है ना, तो इससे मेरा पीएल आ जाएगा। कितना आएगा, मैं दिखाऊंगा ट्वेल्व माइनस टेन पॉइंट टू, ये आएगा कितने का, वन पॉइंट एट का मेरा पीएल आएगा। मतलब मैंने खर्चा टेन पॉइंट टू दिखाया, खर्चा टेन पॉइंट टू दिखाया, पर मेरा खर्चा रियल में इनकर्ड हुआ कितने का, सिक्सटीन का, यानी जो एडिशनल खर्चा हुआ ना वो मेरा कॉन्ट्रैक्टर डब्ल्यू आई पी है, कितना फाइव पॉइंट एट का कॉन्ट्रैक्टर डब्ल्यू आई पी दिखाऊंगा मैं यहाँ पर, कॉन्ट्रैक्टर डब्ल्यू आई पी फाइव पॉइंट एट का दिखाया जाएगा, है ना। अब आगे देखिए, अब आप बोलोगे सर पैसे भी तो दिए होंगे, तो जितना हमने खर्चा किया वही पैसे जितना लगा वही तो कॉस्ट इनकर्ड, इनकर्ड मतलब क्या पैसे दिए, यानी सिक्सटी लाख हमने पैसे दे दिए यहाँ पर, तो कैश हमारा कितने से कम होगा, कैश हमारा सिक्सटीन लाख से कम हो जाएगा यहाँ पर, है ना। तो यहाँ पर आप देखिए सिक्सटीन लाख से हमारा कैश कम हो जाएगा। अब हमें पैसे रिसीव भी तो वो हुए होंगे, पैसे कितने रिसीव हुए हमें, थर्टीन लाख पैसे रिसीव हुए, तो कैश भी तो हमारा देखा जाए तो पैसे में रिसीव कितना होना चाहिए। मेरे बात सुनिए, हम revenue ट्वेल्व लाख दिखा रहे तो हमें पार्टी से ट्वेल्व लाख का ही पैसा रिसीव होना चाहिए, पर पार्टी ने हमें पैसे कितने दे दिए, सिक्सटीन लाख तो खर्चा इनकर्ड हुआ, पार्टी ने थर्टीन लाख हमें पैसे दे दिए, पर उन्हें देना था ट्वेल्व लाख ही, उसने वन लाख हमें ज्यादा दिया, तो वन लाख ज्यादा जो दिया वो क्या होगा, एडवांस फ्रॉम कस्टमर।
है ना। एडवांस फ्रॉम कस्टमर आ जाएगा कितना, 1 का। तो यहाँ पर आप देखेंगे कुल मिला के इधर आएगा 2.8 और इधर भी आप देखिए 5.8 हमने कॉन्ट्रैक्ट डब्ल्यू आई पी दिखाया, 16 लाख का हमारा कैश गया और 13 लाख का कैश आया, यानी माइनस थ्री फाइव पॉइंट एट, ये भी 2.8 आ जाएगा। देखिए बैलेंस शीट मैच हो रहा है। मैं फिर से आपको यहाँ पर एनालिसिस करके रिपीट करना चाहता हूँ, मैं फिर से एक बार रिपीट करना चाहता हूँ ताकि आपको क्लैरिटी मिले। मैंने कहा कि कॉस्ट मेरा इनकर हुआ है कितना, मेरा कॉस्ट इनकर्ड हुआ 16 लाख, यानी कैश मैंने दे दिया 16 लाख का, है ना। लेकिन मैं एक्सपेंसेस दिखाऊंगा, एक्सपेंसेस पीएल में दिखाऊंगा कितना, 10.2 ही पीएल में दिखाऊंगा, ये मेरा पीएल में दिखेगा। बाकी का मैं क्या करूंगा, बाकी का जो मेरा एक्सपेंसेस हुआ है ये मैं एसेट दिखाऊंगा, कॉन्ट्रैक्ट डब्ल्यू आई पी के नाम का एसेट दिखाऊंगा, 5.8 का एसेट दिखाऊंगा मैं। ये मुझे समझ में आया। अब अगर मैं बात करूं, ये तो देखिए कॉस्ट का बात हुआ कि 16 लाख इनकर्ड हुआ, 10.2 हम खर्चा दिखाएंगे, बाकी 5.8 हम एसेट दिखाएंगे, कॉन्ट्रैक्ट डब्ल्यू आई पी के नाम पे एसेट दिखाएंगे। अब बात होगी revenue की। देखिए revenue हम दिखाएंगे कितना, revenue हम दिखाएंगे कितना, या फिर हम ऐसे लिख सकते हैं, हम इसे लिखेंगे कैश रिसीव्ड हुआ हमारा, हमें पैसे मिले 13 लाख कस्टमर से, है ना, 13 लाख हमें कैश 13 लाख रिसीव्ड हुआ कस्टमर से। लेकिन हम revenue दिखा रहे कितना, revenue तो हम 40 लाख का 30% 12 लाख की revenue दिखाएंगे, है ना। ये भी देखा जाए तो पीएल का हिस्सा होगा, इसी से तो पीएल आएगा दोनों का नेट, ये वाला और ये वाला से 1.8 का पीएल आएगा। बाकी का क्या, बाकी एक्स्ट्रा जो पैसा मिला ये एडवांस है, एडवांस फ्रॉम कस्टमर है, कितना 1 लाख का एडवांस हो गया आपका, और ये लाइबिलिटी होगा कितने का, 1 लाख का। तो वही तो मैंने दिखाना चाहा, इसी को मैंने बैलेंस शीट में पुट किया। देखिए 16 लाख कॉस्ट इनकर्ड है और आप सॉरी खर्चा हम 10.2 दिखाएंगे, revenue 12 यानी 1.8 का आपका पीएल हो गया। अब 16 लाख कॉस्ट इनकर्ड हुआ और कैश रिसीव्ड हुआ 13 लाख, तो जो कॉस्ट इनकर्ड हुआ वो कैश में जाएगा, 16 लाख पैसे गए और 13 लाख पैसे आए, तो ये वाला और ये वाला भी हो गया आपका, है ना। ये तो हमने पीएल में दिखा दिया। बाकी कॉन्ट्रैक्ट डब्ल्यू आई पी के नाम पे एसेट 5.8 का आएगा और साथ ही साथ आपका एडवांस फ्रॉम कस्टमर 1 लाख का हमारा एडवांस लाइबिलिटी आ जाएगा। तो ये बस मैंने पूरा आपको डिटेल से समझाने का कोशिश किया, इस क्वेश्चन से आपको पूरा डिटेल समझा दिया। बाकी मैंने आंसर भी नीचे यहाँ पर प्रेजेंट किया हुआ है, यहाँ पर भी आप देखिए मैंने ट्रेडिंग अकाउंट बना के रखा है, ये आपको, अ, सीट मिल जाएगा ऐसे भी कि revenue हमारा 12 लाख है, लेकिन हम कॉस्ट दिखाएंगे 10.2 तो प्रॉफिट 1.8 का आएगा। अब देखिए हम कॉस्ट रिकॉग्नाइज करें 10.2 पर एक्चुअल में हमारा पैसा गया 16 यानी 5.8 हमारा कॉन्ट्रैक्ट डब्ल्यू आई पी हो गया। वैसे revenue हम 12 दिखा रहे पर पेमेंट रिसीव्ड हुआ 13 तो लाइबिलिटी आपका 1 का हो गया। और ये मैंने बैलेंस शीट भी यहाँ पर बना के रखा है, ये भी आपको मिल जाएगा यहाँ पर, कोई टेंशन वाली बात नहीं है।
अब वैसे ही सेम अगर हम बात करें तो ये वाला हो गया हमारा, बस आईसी का प्रेजेंटेशन मैं दिखा दूंगा, वैसे भी प्रेजेंट कर सकते हो चलेगा, और या फिर ऐसे भी करो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी चलो वो मैटर नहीं करता, पर पहले आपको समझ लेना क्वेश्चन को, समझ लोगे तो प्रेजेंट तो आप कैसे भी कर दोगे, पर मैं आईसी का प्रेजेंटेशन भी डिस्कस कर लूंगा। आगे सेकंड वाला कॉन्ट्रैक्ट, सेकंड वाला कॉन्ट्रैक्ट बी एंड कंपनी का कमेंस हुआ फर्स्ट सितंबर 2001 को एंड वाज फॉर 18 मंथ्स, यानी फर्स्ट सितंबर से लेके आपका यानी दो सालों में। The total sales value of the contract was rupees thirty lakh and the total expected cost twenty four lakh है। पेमेंट्स हमने रिसीव किया 9.5 और हमने पैसे लगा दिए, कॉस्ट इनकर्ड किया 8 लाख का, काम 20% कंप्लीट हुआ है। तो आप खुद सोचिए लॉजिकली, काम अगर आपका 20% कंप्लीट हुआ तो revenue कितना दिखाओगे? 30 लाख सेल्स वैल्यू टोटल मिलेगा, 30 लाख का 20% 6 लाख का revenue दिखाओगे आप, है ना। और आपका यहां पर टोटल खर्चा कितना लगना है, 24 लाख टोटल खर्चा लगना आपका, तो कॉस्ट कितना दिखाओगे आप? 24 लाख का 20% यानी 4.8 का कॉस्ट दिखाओगे आप यहाँ पर, यानी पीएल में कितना जाएगा, प्रॉफिट कितना जाएगा, 1.2 आपका प्रॉफिट में चला जाएगा। ये हमने पता किया। अब देखिए मेरी बात समझिए, revenue हम 6.6 लाख दिखा रहे, revenue हम 6 लाख दिखा रहे, पर पैसे में मिल कितने रहे, पैसे में 9.5 मिल रहा है। अब revenue हमने 6 लाख दिखाया, पैसे कस्टमर से 9.5 मिल रहा है, मतलब आपका लाइबिलिटी कितने का होगा, 3.5 का लाइबिलिटी होगा, है ना, सिंपल सी बात है। और अगर हम बात करें कॉस्ट हमारा हम दिखा रहे हैं 4.8, पर हमने पैसे दे दिए अभी तक 8 लाख, तो बाकी तो हमने एडवांस दिए कॉन्ट्रैक्ट डब्ल्यूआईपी, तो 4.8 के ऊपर हमने जितने पैसे दिए वो काम चालू है और वो पैसे लग गए हमारे, तो कैश कम होगा और कॉन्ट्रैक्ट डब्ल्यूआईपी हम क्या करेंगे, बढ़ा देंगे। तो कितना आपका, तो यहाँ पर 8 लाख हमारा पैसा जा रहा है, पर हम खर्चा दिखाएंगे 4.8, तो बाकी का एसेट दिखाएंगे, यानी 3.2 का एसेट दिखा दिया जाएगा, 3.2 का एसेट दिखा दिया जाएगा। तो चलिए ये भी मैंने आपको समझा तो दिया, बस इसको अब हम क्या करेंगे, प्रेजेंट कर लेंगे बैलेंस शीट में। तो मैं यहाँ पर अगर मैं चलो प्रेजेंट करने की जरूरत नहीं, ऊपर वाला से मैं आपको करवा देता हूँ। देखिए यहाँ पर revenue हमने दिखाया 6 लाख, कैसे, हमने कहा 30 लाख टोटल मिलेगा, इसका 20% revenue 6 लाख दिखा देंगे। कॉस्ट हमारा टोटल 24 लाख लगने वाला है, इसका 20% हम कॉस्ट दिखा देंगे, 4.8 लाख का कॉस्ट हमने दिखा दिया, यानी अल्टीमेटली पीएल में जाएगा 1.2 लाख, ये तो हमारा पीएल में चला जाएगा। अब आगे हम बात करते हैं, एक बार रुक जाइए, मैं यहाँ पर एक लाइन लिखा देता हूँ। मैं यहाँ पर ये कहना चाहता हूँ कि revenue हमने 6 लाख दिखाया, पर रिसीव्ड हुआ हमारा 9.5 लाख, यानी हम दिखाएंगे एडवांस फ्रॉम कस्टमर कितना, 3.5 लाख का एडवांस फ्रॉम कस्टमर हो गया। फिर कॉस्ट की बात करेंगे, हमारा कॉस्ट हो रहा है टोटल 4.8 लाख का, पेमेंट हमने किया, कॉस्ट इनकर्ड हुआ, पेमेंट हमने किया कितना, 8 लाख किया था, हाँ पेमेंट हमने 8 लाख का किया था।
तो that means what, आपने पेमेंट, आ, हमने ज्यादा कर दिया तो बाकी का कॉन्ट्रैक्ट है डब्ल्यू आई पी, मतलब काम चालू है, पैसे हमने ज्यादा दे दिए, तो कॉन्ट्रैक्ट डब्ल्यू आई पी कितना आ जाएगा, 3.2 लाख का कॉन्ट्रैक्ट डब्ल्यू आई पी आ जाएगा। देखिए ये मैंने यहाँ पर भी लिख लिया। अब आगे देखिए बैलेंस शीट में बस वही बैलेंस शीट मैंने प्रेजेंट कर दिया। यहाँ पर बैलेंस शीट में हमने क्या कहा, पीएल में क्या आएगा, revenue माइनस कॉस्ट, ये पीएल में आ गया आपका। एडवांस फ्रॉम कस्टमर 3.5, पैसे माइनस एट यानी गए इतने, कॉस्ट इनकर्ड हुआ और इतना हमें एक पार्टी से मिला, तो अल्टीमेटली कैश आपका इतना का फिगर आएगा, कॉन्ट्रैक्ट डब्ल्यू आई पी 3.2, ये सारे यहीं से हमने पैसे उठा लिए। देखिए 9.5 और 8, 9.5 रिसीव्ड हुआ, 8 गया, यानी 1.5 नेट आ रहा है आपका यहाँ पर, इन दोनों का नेट आपका 1.5 है। Revenue माइनस कॉस्ट ये 1.2 पीएल, ये रहा 1.2 पीएल, एडवांस फ्रॉम कस्टमर 3.5 और कॉन्ट्रैक्ट डब्ल्यू आई पी 3.2, तो इसी से तो ये सारे से तो फिगर आ रहा है आपका, बैलेंस शीट हमने बना दिया। अब हम टोटल एक साथ इकट्ठा कर दोनों कॉन्ट्रैक्ट को एक साथ दिखाना चाहेंगे तो हम क्या कहेंगे कि देखिए पुराना पहले कॉन्ट्रैक्ट, पहले वाले कॉन्ट्रैक्ट में डब्ल्यू आई पी 5.8 था एंड दूसरे वाले कॉन्ट्रैक्ट में डब्ल्यू आई पी है 3.2, 5.8 और 3.2 दोनों का मिला के कॉन्ट्रैक्ट डब्ल्यू आई पी कितना होगा, 9 है ना, तो वही रहा 5 और 5.8 और 3.2 यानी 9 आ गया आपका। फिर आगे और बात कर लेते हैं, एडवांस यहां पर 1 मिला हुआ है और यहां पर एडवांस 3.5 यानी कितना हो गया 4.5 का एडवांस हो गया। Revenue दोनों का मिला देते हैं, revenue हमने पहले वाले में revenue दिखाया 12 लाख, दूसरे वाले में revenue 6 लाख दिखाया, तो 18 लाख का revenue हो गया। और कॉस्ट हमारा पहले वाले में हमने कॉस्ट है 10.8 दिखाया, दूसरे वाले में कॉस्ट हमने दिखाया कितना 4.8, यानी कितना आ गया 15.6 आ रहा है, सॉरी 10.2 था क्या, हाँ 10.2 और 4.8 यानी आपका 16 का 15 का कॉस्ट हो गया और दोनों का मिला के नेट प्रॉफिट 3 होगा, 18 माइनस 15 3। और यहाँ पर भी आप देख लीजिए पीएल यहाँ पर 1.2 लिखा हुआ है, यहाँ पर 1.83 हो गया, मतलब दोनों का मर्ज करे और कुछ नहीं करे। तो बस यहाँ पर बात खत्म। क्वेश्चन तो मैंने पूरा आपको समझा दिया। अब मैं यहाँ का इनका ये वर्किंग दिखा देता हूँ, सिंपल सी बात है। देखिए इन्होंने पहले revenue का वर्किंग बताया, मैं इन्होंने कहा revenue देखिए आपने ए एंड कंपनी की बात करें तो इनका revenue 12 है, निकाला था 40 का 30% और खर्चा 34 का 30% है ना, 34 का 30% आपका खर्चा हो गया 10.2, यानी पीएल में 1.8 आया, ये आ गया हमारा। फिर ए एंड कंपनी की बात कर रहा हूं सिर्फ मैं, तो देखिए यहां पर आपने revenue बिलिंग किया 12 का, क्योंकि revenue आपने 12 का दिखाया पर आपको पैसे मिले 13, तो यानी एडवांस फ्रॉम कस्टमर 1 का हो गया आपका। और दूसरी चीज आपका खर्चा 10.2 आपने एक्सपेंसेस बुक किया लेकिन आपने इनकर किया 16, तो 10.2 माइनस 16 5.8 आ गया। मतलब कहने का मतलब ये है कि पहले आपने ये बना लिया ना, फिर आप क्या बोलोगे पता है, इसको लिखोगे आपका revenue 12 है पर आपने बिलिंग जो है आपका 12 का पर आपने 13 रिसीव किया यानी 1, और दूसरा 10.2 आपका खर्चा है पर आपने इनकर किया 16 यानी 5.8, यानी इन दोनों से ही आपका अल्टीमेटली अपने आप ही आ जाएगा। मैं यहां पर एक बार लिख देता हूं, मैं कहूंगा कि पैसे जो मिले हमें 13 मिले, यानी एडवांस आ गया 1 का, और यहां पर इनकर्ड किया हमने कितना 16, यानी आपका डब्ल्यू आई पी आ गया कॉन्ट्रैक्ट वाला 5.8, अपने आप ही आ रहा है देखिए यहां पर। और अगर मैं बी एंड कंपनी की बात करूं तो बी एंड कंपनी में भी revenue इन्होंने 6 दिखाया पर इनको पैसे कितने मिले 9.5 मिले, इन्होंने revenue 6 दिखाया पर इनको पैसे मिले 9.5, है ना। तो आप बताइए एडवांस कितना हुआ, 3.5। और अगर हम बात करें खर्चा इन्होंने 4.8 दिखाया, खर्चा इन्होंने 4.8 दिखाया पर इनका इनकर हो गया था 9, 9 ही तो हुआ था, 8 हुआ था, इनकर हुआ था 8, तो इन एक्स्ट्रा जो है ये इनका क्या रहेगा, कॉन्ट्रैक्ट डब्ल्यू आई पी होगा। 4.8 और 8 कितना आएगा, 3.2, ये आ गया। और वही तो हमने यहाँ पर निकाला, देखिए जो मैंने फिगर लिखी है वही सारे यहाँ पर है, 6, 9.5, 3.5 और इधर आपका इधर आ गया 3.2। तो देखिए 3.5 और 3.2 वही हमने निकाला यहाँ पर। तो यहाँ पर अलग अलग आप दिखा के calculation of amount due from customer, है ना, वर्क इन प्रोग्रेस आपका ये वाला आप अलग अलग दिखा के इस तरीके से बुक कर दोगे और फिर बाद में एक्सट्रैक्ट ऑफ बैलेंस शीट बना दोगे। तो एक्सट्रैक्ट ऑफ बैलेंस शीट में देखिए करंट एसेट में दिखाओगे, कॉन्ट्रैक्ट डब्ल्यू आई पी जो है दोनों का मिला दोगे, तो दोनों का मिला के कितना हो रहा है, वन और सॉरी 5.8 और 3.2, है ना, 9 आ गया आपका। और कॉन्ट्रैक्ट लाइबिलिटी जो है आपका, है ना, जो आपने पैसे ज्यादा ले रखे हैं, एडवांस एडवांस देख लीजिए 1 और 3.5, ये आ गया 4.5। तो एक्सट्रैक्ट हमने दिखा दिया और पीएल का भी हम एक्सट्रैक्ट दिखा देंगे। revenue, तो revenue हमारा कितना हो रहा है देखिए 12 हो रहा है एक तरफ और एक तरफ 6 हो रहा है, यानी 18 का revenue हो रहा है। कॉस्ट हमारा कितना आ रहा है 10.2 और 4.8, यानी 15 हो रहा है आपका, अल्टीमेटली नेट प्रॉफिट आ गया। तो अब इसको आराम से प्रेजेंट कर सकते हो, बस आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा, है ना, इस वे में प्रेजेंट करना देखना पड़ेगा, बाकी अपने वे से भी आप प्रेजेंट कर सकते हो। एंड क्वेश्चन टफ नहीं, क्वेश्चन सिंपल है, बस आपको जो मैंने समझा है वो आप समझ के रखिएगा अच्छे से, एक बार दो बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा, एक बार एटलीस्ट प्रैक्टिस कर लीजिएगा, आप एग्जाम में आराम से मैनेज कर लोगे। चलिए।